आखिर कब तक अपन कोख से जन्मल बच्चा के ऐसे दफनावत बानी।
जवन वृक्ष छाव ना देला ना, लोग बाग ओकरा के काट देलन।
जब जब देवी देवतागण किसी सती स्त्री से टकराए हैं, हमेशा हार ही मिली।
तोरा कुल में पुत्र दोष बा।
से मुक्ति चाहिए।
लक्ष्मी, तू हमके बहुत पसंद बाड़ू। हम अपन पूरा जिंदगी तोहरा साथे बितावल चाहतानी।
अरे छोटकी बहू के अइला से।
बाकी भगवान के एगो सच्चा भक्त से जरूर भेंट हो गई।
हेलो गाइज, कैसे आप लोग? दोस्तों आज मैं आप सभी दोस्तों को बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही पारिवारिक और भक्तिमय मूवी का फुल स्टोरी लाइन एक्सप्लेन, उस मूवी का फैक्ट रिव्यू और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन, बजट, बात करें बेस्ट ऑफ द लोकेशन और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूं। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन मिस ना हो। तो फाइनली मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो मूवी के बारे में बात करने वाले हैं वह एक भोजपुरी वर्जन फिल्म है जिस मूवी का नाम है Jay Vat Savitri Maiyya. जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है प्रोडक्शन से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलती हुई नजर आ रही है। एक चीज मैं आपको और बता देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से, जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी की पूरी जो है लोकेशन लिया गया है। लेकिन कुछ सीन है बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप न भूले।
तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है आपको लीड रोल में देखने को मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको लीड रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है। और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी भोजपुरी के सबसे बेहतरीन और ब्यूटी क्वीन कहे जाने वाली काजल राघवानी भी। एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग, अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि यह फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है 2024 में। अब मैं आपको सोचूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ स्टोरी लाइन एक्सप्लेन भी कर दूं ताकि जो है आपको मूवी की स्टोरी समझ आ जाए तो काफी अच्छा लगेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके जो आपको स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए दोस्तों स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है Jay Vat Savitri Maiyya मूवी की जो है स्टोरी क्या है। तो सबसे पहले जान लीजिए भाइयों कि इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे गरीब परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम भक्त रहती है, यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाती है, यानी संजय पांडे के पास जाती है। संजय पांडे के पास जाने के बाद जो है संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है और सन्न रह जाता है। उसके बाद फिर से आते हैं और Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा पूरी मगन से करते हैं, पूरी दिल से करते हैं।
तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। इस पर जो है अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। इस खुशी को लेकर जो है वो अपने घर आते हैं। बीते कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो है मरती नहीं है बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है तो फिल्म में जो है एक न्यू टर्निंग पॉइंट लाया जाता है कि आयुष्मान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई लोग, आयुष्मान सिंह से जब इनकी शादी करा दी जाती है उस पर जो है सभी देवी देवताओं लोग, प्रकाश जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे, वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रहती है, केवल केवल जो है Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा ही क्यों करती है, हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा क्यों नहीं करती है। इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब आयुष्मान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर से जो है शादी होने के बाद इनके माता पिता जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार फिर से देख लिया जाए। जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है, उनके लाइफ में अंधेरा छा जाता है। और फिर जो है अपनी बेटी से वो फोन पर बात बोलते हैं कि Jay Vat Savitri Maiyya की तुम जो है ज्यादा से ज्यादा पूजा करो, ज्यादा से ज्यादा उनकी भक्ति करो, अगर वो चाहेगी तो तुम्हारी जो है तकदीर बदल सकती है। इस पर जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है वो शुरू से ही भक्त रहती है Priti Shukla जी, लेकिन और भी जो है उनके प्रति इनका प्यार स्नेह बढ़ जाता है और जो है लगातार पूजा करने लगती है। इस पर जो है इस फिल्म में संजय सॉरी मनोज सिंह टाइगर भी रहते हैं, वो यमराज का किरदार में आपको देखने को मिलेंगे। वो जो रहते हैं ना भाई लोग, काफी मनोहर मनोहर और काफी बेहतरीन उनका लुक रहता है यमराज का, एकदम गदा लिए हुए, वो भी इस फिल्म में आपको देखने को मिलेंगे। तो उनको जो है प्राण प्रिंस सिंह राजपूत को आयुष्मान सिंह राजपूत को लेने के लिए भेजा जाता है, लेकिन जब यह पृथ्वी पर आते हैं तो Jay Vat Savitri Maiyya की जो भक्ति रह, भक्तन रहती है यानी Priti Shukla जी, वो जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है वृक्ष की पूजा करती है और वो अपने जो है मांगती है कि मेरी पति की जो है जो लम, आ, आयु है दीर्घायु कर दी जाए ताकि जो है हम अपनी भी जीवन सुखियापन से जी सकें। उसके बाद जो है वह आंचल पसार कर मांगती है और एक बहुत ही प्यारा म्यूजिक बजता है इस पर दोस्तों, काफ़ी पारिवारिक और काफ़ी शानदार है। जब आप इस गाने को सुनेंगे ना तो आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि हमने खराब गाना सुना है। आप जो है कभी भी इस फिल्म गाने को कहीं भी बजाकर सुन सकते हैं। उसके बाद जो है Jay Vat Savitri Maiyya के माध्यम से एक पत्ता गिरता है इनके आंचल में और वो पत्ता जो रहता है इनके पति के प्राण की, का काम करता है। तभी जो है मनोज सिंह टाइगर जी जो यमराज बनकर पृथ्वी पर आए रहते हैं, इनके पति का जान जो है ले लेते हैं और फिर से चले जाते हैं। इस पर जो है वो मर जाते हैं, लेकिन अपनी भक्ति से अपनी जो है परीक्षा लेती है Jay Vat Savitri Maiyya और फिर से जो है अंशुमान सिंह की जो जान है वो वापस कर देती है। इस पर भक्ति के प्रति जो है स्नेह प्यार इतना ज्यादा दिखाया गया है ना भाई लोग कि जब आप देखेंगे तो Jay Vat Savitri Maiyya की आप भी परम भक्त हो जाएंगे। काफी लवली और काफी प्यारी और पारिवारिक मूवी है। और मैं आपको बता दूं कि इस मूवी की स्टोरी है ना काफी मनमोहक है। जब आप इस फिल्म को देखने बैठेंगे तो आपको जो है कभी भी ऐसा बोर फीलिंग नहीं होगा कि हमने इतना टाइम जो है कैसे बिता लिए, आपको टाइम का पता ही नहीं चलेगा। इतना प्यारा और इतना लवली इस फिल्म की स्टोरी है। इसके बाद मैं आपको बता दिया कि इस फिल्म की जो है Box Office Collection क्या हुई है, बजट क्या रही है, स्टार कास्ट क्या रहा है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग जो है चाहते हैं कि भोजपुरी की बेहतरीन बेहतरीन पारिवारिक पारिवारिक मूवी का Box Office Collection जानने के लिए, बजट जानने के लिए, story line explain review fact जानने के लिए, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का मूवी अपडेट, बात किया जाए कलेक्शन, बजट, लोकेशन आप सभी दोस्तों से मिस ना हो। दोस्तों एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग 3 करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, 3 करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म Box Office Collection से मात्र अभी तक जो है 6 करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो, जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप न भूले। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है आपको लीड रोल में देखने को मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको लीड रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चूज। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से, जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी की पूरी जो है लोकेशन लिया देखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है 2000। यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है और सन्न रह जाता है। उसके बाद फिर से आते हैं आती है। जी हाँ भाई लोग, अंशुमान सिंह से जब इनकी शादी करा दी जाती है उस पर जो है सभी देवी देवताओं लोग, प्रकाश जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे। वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है, उनके लाइफ में अंधेरा छा जाता है। और फिर जो है अपनी बेटी से वो फोन पर बात बोलते हैं कि जय वर्षा जी, जी लोग रहते हैं, वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार फिर से देख लिया जाए। जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आपके पैरों तले जमीन। शर्मा जी जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी भोजपुरी के सबसे बेहतरीन और ब्यूटी क्वीन कहे जाने वाली काजल राघवानी भी। एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्टर Jay Vat Savitri Maiyya की जो भक्ति भक्तन रहती है यानी Priti Shukla जी, वो जो है जब आप इस गाने को सुनेंगे ना तो आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि हमने खराब गाना सुना है। आप जो है कभी भी इस फिल्म गाने को कहीं भी बजाकर सुन सकते हैं। उसके बाद जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है ब्रिज की पूजा करती है और वो अपने और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बजट लोकेशन आप सभी दोस्तों से मिस ना हो। लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। इस खुशी को लेकर जो है वो अपने घर आते हैं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी तक जो है छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है प्रोडक्शन से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलो यूपी से जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी की पूरी जो है लोकेशन लिया गया है। लेकिन कुछ सीन है बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि जय हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको लीड रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है।
और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद भी कहीं मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि यह फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है। दो हज़ार बाद जो है संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है। तो चलिए दोस्तों स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है Jay Vat Savitri Maiyya मूवी की जो है स्टोरी क्या है। तो सबसे पहले जान लीजिए भाइयों कि इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे गरीब परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके से देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब अंशुमान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर से जो है शादी होने के बाद इनके माता अंशुमान सिंह राजपूत को लेने के लिए भेजा जाता है। लेकिन जब यह पृथ्वी पर आते हैं तो Jay Vat Savitri Maiyya की जो भक्ति भक्तन रहती है यानी Priti Shukla जी, वो जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है वृक्ष की पूजा करती है और वो अपने जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा यानी मर जाएगा। जो है तकदीर बदल सकती है। इस पर जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है वो शुरू से ही भक्त रहती है Priti Shukla जी, लेकिन और भी जो है उनके प्रति इनका प्यार स्नेह बढ़ जाता है और जो है लगातार पूजा करने लगती है। इस पर जो है से चले जाते हैं। इस पर जो है वो मर जाते हैं, लेकिन अपनी भक्ति से अपनी जो है परीक्षा लेती है Jay Vat Savitri Maiyya और फिर से जो है अंशुमान सिंह की जो जान है वापस कर देती है। इस पर भक्ति के प्रति जो है स्नेह प्यार हो। बता दूं कि अगर आप लोग जो है चाहते हैं कि भोजपुरी की बेहतरीन बेहतरीन पारिवारिक पारिवारिक मूवी का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जानने के लिए, बजट जानने के लिए जाती है, उस पर जो है सभी देवी देवताओं लोग, प्रकाश जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे। वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को इसकी कुल बजट की, तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है प्रोडक्शन से जो जेब से है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी की पूरी जो है लोकेशन लिया गया है, लेकिन कुछ सीन है बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं जो है फैक्ट यह है कि यह फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है। जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम भक्त रहती है, यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाती है। या एक करके जो आपको स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए दोस्तों स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है Jay Vat Savitri Maiyya movie की जो है स्टोरी क्या है। तो सबसे पहले जान लीजिए भाइयों कि इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे वो फोन पर बात बोलते हैं कि Jay Vat Savitri Maiyya की तुम जो है ज्यादा से ज्यादा पूजा करो, ज्यादा से ज्यादा मगन से करते हैं, पूरी दिल से करते हैं। तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। इस पर बात से हुई रहती है। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है तो फिल्म में जो है एक न्यू टर्निंग पॉइंट लाया जाता है कि अंशुमान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई लोग, अंशुमान सिंह की सार पूजा करने लगती है। इस पर जो है इस फिल्म में संजय सॉरी मनोज सिंह टाइगर भी रहते हैं, वो यमराज का किरदार में आपको देखने को मिलेंगे। वो जो रहते हैं ना भाई लोग, काफी मनोहर मनोहर शर्मा जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी भोजपुरी के सबसे बेहतरीन, और वो पता जो रहता है इनके पति के प्राण की, का काम करता है। तभी जो है मनोज सिंह टाइगर जी जो यमराज बनकर पृथ्वी पर आए रहते हैं, इनके पति का जान जो है ले लेते हैं और फिर से चले जाते हैं। इस पर जो है वो मर जाते हैं, लेकिन अपनी भक्ति से अपनी जो है परीक्षा लेती है। आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन मिस ना हो। तो फाइनली मैं आपको बता दूं दोस्तों कि प्रोडक्शन से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलती हुई नजर आ रही है। एक चीज मैं आपको और बता देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको न-, और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपकी Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं, मैं आपको इसकी भी जानकारी मांगती है कि मेरे पति की जो है जो लम, आयु है दीर्घायु कर दी जाए ताकि जो है हम अपनी भी जीवन सुखियापन से जी सकें। उसके बाद जो है वह आचर पसार कर मांगती है और एक बहुत ही ज़्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब अंशुमान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर से जो है शादी होने के बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके जो आपको स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए दोस्तों स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है Jay Vat Savitri Maiyya movie की जो है जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है और सन्न रह जाता है। उसके बाद फिर से आते हैं और Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा पूरी मगन से करते हैं, पूरी दिल से भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे जय भी है। और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक। मैया की पूजा ही क्यों करती है, हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा क्यों नहीं करती है। इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है बार फिर से देख लिया जाए, जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आपके पे वो मर जाते हैं, लेकिन अपनी भक्ति से अपनी जो है परीक्षा लेती है Jay Vat Savitri Maiyya और फिर से जो है अंशुमान सिंह की जो जान है वापस कर देती है। इस पर भक्ति के प्रति जो है सिने सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि यह फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को। चैनल को सब्सक्राइब करें फैक्ट जानने के लिए तो आप मेरे एक्सप्लेन उस मूवी का फैक्ट रिव्यू और Box Office Collection बजट बात करें बेस्ट ऑफ द लोकेशन और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर जाता है कि अंशुमान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई लोग, अंशुमान सिंह से जब इनकी शादी करा दी जाती है उस पर जो है सभी देवी देवता अभी तक जो है छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है प्रोडक्शन से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलती हुई नजर आ रही है। एक चीज मैं आपको और बता देना चाहूंगा कि जय लाइन एक्सप्लेन मिस ना हो। तो फाइनली मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो मूवी के बारे में बात करने वाले हैं वह एक भोजपुरी वर्जन फिल्म है, जिस मूवी का नाम है Jay Vat Savitri Maiyya जी पूरी जो है लोकेशन लिया गया है, लेकिन कुछ सीन बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी भोजपुरी के सबसे बेहतरीन और ब्यूटी क्वीन कहे जाने वाली काजल राघवानी भी। एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है 2024 में। अब मैं आपको सोचूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ स्टोरी लाइन एक्सप्लेन भी कर दूं ताकि जो है आपको दोस्तों स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है Jay Vat Savitri Maiyya मूवी की जो है स्टोरी क्या है। तो सबसे पहले जान लीजिए भाइयों कि इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे गरीब परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाता है। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है तो फिल्म में जो है एक न्यू टर्निंग पॉइंट लाया जाता है कि आयुष्मान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई लोग, आयुष्मान सिंह से जब इनकी शादी से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। इस पर जो है अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी सावित्री मैया की पूजा ही क्यों करती है, हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा क्यों नहीं करती है। इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने तकदीर बदल सकती है। इस पर जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है वो शुरू से ही भक्त रहती है Priti Shukla जी, लेकिन और भी जो है हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है। और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद जो एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है वो अपने जो है मांगती है कि मेरी पति की जो है जो लम, आयु है दीर्घायु कर दी जाए ताकि जो है हम अपनी भी जीवन सुखियापन से जी सकें। उसके बाद जो है उसे मिस ना हो, टाइम का पता ही नहीं चलेगा। इतना प्यारा और इतना लवली इस फिल्म की स्टोरी है। इसके बाद मैं आपको बता दिया कि इस फिल्म की जो है बॉक्स ऑफिस कलेक्शन क्या हुई है, बजट क्या रही है, आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं, मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं ताकि जो है आप लोग जो है Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मूवी की स्टोरी समझ आ जाए तो काफी अच्छा लगेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम भक्त रहती है। यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्त में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। इस पर जो है अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु हो। अपनी जो है प्रोडक्शन से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलती हुई नजर आ रही है। एक चीज मैं आपको और बता देना चाहूंगा कि हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रहती है, केवल केवल जो है Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा ही। पिताजी जी लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार फिर से देख लिया जाए। जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मां से जो है अंशुमान सिंह की जो जान है वापस कर देती है। इस पर भक्ति के प्रति जो है स्नेह प्यार इतना ज्यादा दिखा, इनका प्यार स्नेह बढ़ जाता है और जो है लगातार पूजा करने लगती है। इस पर जो है इस फिल्म में संजय सॉरी मनोज सिंह टाइगर भी रहते हैं, वो यमराज का किरदार में आपको देखने को मिलेंगे। वो जो रहते हैं ना भाई लोग, काफी मनोहर मनोहर और काफी बेहतरीन उनका लुक रहता है यमराज का, एकदम गदा लिए हुए, वो भी इस फिल्म में आपको देखने को मिलेंगे। बता दिया कि इस फिल्म की जो है Box Office Collection क्या हुई है, बजट क्या रही है, स्टार कास्ट क्या रहा है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप तो कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन मिस ना लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का मूवी अपडेट, बात की जाए कलेक्शन, बजट, लोकेशन, आप सभी दो जानकारी दे देता हूं, ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप ना भूले। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है आप बात मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से, जौनपुर जिला से इस मूवी। दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको Bhojpuri इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके जो आपको स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा, मिस कर दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम भक्त रह उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो है मरती नहीं है, बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है तो फिल्म में जो है एक न्यू टर्निंग पॉइंट लाया जाता है कि आयुष्मान सिंह से इनकी शादी करा दी जाए। वो लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा क्यों नहीं करती है। इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब आयुष्मान सिंह से इनकी पारिवारिक और काफी शानदार है, जब आप इस गाने को सुनेंगे ना तो आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि हमने खराब गाना सुना है। आप जो है कभी भी इस फिल्म गाने को कहीं भी बजाकर सुन सकते हैं। उसके बाद आप मेरे चैनल को रिव्यू फैक्ट जानने के लिए तो आप तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचे। वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलती हुई नजर आ रही है। एक चीज मैं आपको और बता देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन मिस ना हो। बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में Mani Bhatacharya, मैं आपको सोचूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ आ, स्टोरी लाइन एक्सप्लेन की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है Jay Vat Savitri Maiyya मूवी की जो है स्टोरी क्या है। तो सबसे पहले जान लीजिए भाइयों कि इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे गरीब परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाती है, यानी संजय पांडे के पास जाती है। संजय पांडे की है तो फिल्म में जो है एक न्यू टर्निंग पॉइंट लाया जाता है कि आयुष्मान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई लोग, आयुष्मान सिंह से जब इनकी शादी करा दी जाती है उस पर।
हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। इस पर जो है अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता, सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार फिर से देख लिया जाए। जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलने के लिए वापस कर देती है। इस पर भक्ति के प्रति जो है स्नेह प्यार इतना ज्यादा दिखाया गया है ना भाई लोग कि जब आप देखेंगे तो Jay Vat Savitri Maiyya की आप भी परम भक्त हो जाएंगे। काफी लवली और काफी प्यारी और परिवार बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म Box Office Collection से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है प्रोडक्शन से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर भट्टाचार्य जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है, पूरी जो है लोकेशन लिया गया है। लेकिन कुछ सीन है बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको देखने को मिलेंगी भोजपुरी के सबसे बेहतरीन और ब्यूटी किंग कहे जाने वाली काजल राघवानी भी। एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है। मूवी की स्टोरी समझ आ जाए तो काफी अच्छा लगेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस के पास जाने के बाद जो है संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है और सन्न रह जाता है। केवल जो है जय तुम्हारी तकदीर में आएगी, उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। इस खुशी को लेकर जो है वो अपने घर आते हैं। बीते कुछ फोन पर बात बोलते हैं कि Jay Vat Savitri Maiyya की तुम जो है ज्यादा से ज्यादा पूजा करो, ज्यादा से ज्यादा उनकी भक्ति करो, अगर वो चाहेगी तो तुम्हारी जो है तकदीर बदल सकती है। इस पर जो है Jay Vat Savitri Maiyya कर सुन सकते हैं। उसके बाद जो है Jay Vat Savitri Maiyya के माध्यम से एक पत्ता गिरता है इनके आंचल में और वो पत्ता जो रहता है इनके पति के प्राण का काम करता है। तभी जो है मनोज सिंह टाइगर जी जो यमराज बनकर पृथ्वी पर वो जो रहते हैं ना भाई लोग, काफी मनोहर मनोहर और काफी बेहतरीन उनका लुक रहता है यमराज का, एकदम गदा लिए हुए, वो भी इस फिल्म में आपको देखने को मिलेंगे। तो उनको जो है प्राण प्रिंस सिंह राजपूत को आयुष्मान सिंह राजपूत को लेने के लिए भेजा जाता है, लेकिन इस फिल्म की स्टोरी है। इसके बाद मैं आपको बता दिया कि इस फिल्म की जो है बॉक्स ऑफिस कलेक्शन क्या हुई है, बजट क्या रही है, स्टार कास्ट क्या रहा है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग जो है चाहते हैं कि भोजपुरी की मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन मिस ना हो, तो फाइनली मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो मूवी के बारे में बात करने वाले हैं वह एक भोजपुरी वर्जन फिल्म है, जिस मूवी का कलेक्शन, बजट, लोकेशन आप सभी दोस्तों से मिस ना हो और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊं। छह बजट बात करें, बेस्ट ऑफ द लोकेशन और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूं। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरी वीडियो है कौन कौन से हैं मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं, ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप न भूले। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में Mani Bhatt. इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक, एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग, अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम भक्त रहती है, यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, दूं वो लड़की जो है मरती नहीं है बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है तो फिल्म में जो है एक न्यू टर्निंग पॉइंट लाया जाता है कि आयुष्मान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई लोग, आयुष्मान सिंह से जब इनकी शादी करा दी जाती है उस पर जो है सभी देवी देवताओं लोग भक्ति के प्रति जो है स्नेह प्यार इतना ज्यादा दिखाया गया है ना भाई लोग कि जब आप देखेंगे तो Jay Vat Savitri Maiyya की आप भी परम भक्त हो जाएंगे। काफी लवली और काफी प्यारी, मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है, उनके लाइफ में अंधेरा छा जाता है और फिर जो है अपनी बेटी से वो फोन पर बात बोलते हैं है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग जो है चाहते हैं।
तो अपनी जो है प्रोडक्शन से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलती हुई नजर आ रही है। एक चीज मैं आपको और बता देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है लीड रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है। और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके सावित्री मैया की पूजा पूरी मगन से करते हैं, पूरी दिल से करते हैं। तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बच। भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि यह फिल्म जो है नजर आने वाली है। इस मूवी में उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिले इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं, वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है। लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। इस पर जो है अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन मिस ना हो। तो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे शादी करा दी जाती है। उस पर जो है सभी देवी देवताओं लोग, प्रकाश जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे, वो सभी देवी देवता मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है, उनके लाइफ में अंधेरा छा जाता है। और फिर जो है परीक्षा लेते हैं, परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब अंशुमान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर मूवी पसंद करते हैं देखना, तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है।
बनाई गई फिल्म बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है, यानी बाहर लोकेशन लिया गया है। लेकिन कुछ सीन बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप न भूले। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है आपको फिल्म देखने को मिल रही है 2024 में। अब मैं आपको सोचूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ स्टोरी लाइन एक्सप्लेन भी कर दूं ताकि जो है आपको मूवी की स्टोरी समझ आ जाए तो काफी अच्छा लगेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना अगर भी रहते हैं वो यमराज का किरदार में आपको देखने को मिलेंगे। वो जो रहते हैं ना भाई लोग, काफी मनोहर मनोहर और काफी बेहतरीन उनका लुक रहता है यमराज का, एकदम गदा लिए हुए, वो भी इस फिल्म में आपको देखने को मिलेंगे। हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाती है, यानी संजय पांडे के पास जाती है। संजय पांडे के पास जाने के बाद जो है, हेलो गाइज, कैसे आप लोग दोस्तों, आज मैं आप सभी दोस्तों को बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही पारिवारिक और भक्तिमय मूवी का फुल स्टोरी लाइन एक्सप्लेन, उस मूवी का फैक्ट रिव्यू और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन, बजट, बात करें बेस्ट ऑफ द लोकेशन और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूं। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाज चीज और बता दूं कि इस मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Vat Savitri Maiyya, जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की तो ऐसा है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से, जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी की पूरी जो है लोकेशन लिया है। कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको लोकेशन लिया गया है, लेकिन कुछ सीन बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे क्या है, तो सबसे पहले जान लीजिए भाइयों कि इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे गरीब परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई, आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको।
है, मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप न भूले। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है आपको लीड रोल में देखने को मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली काजल राघवानी भी। एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग अगर आपने इस, लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम भक्त रहती है। यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं, वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके जो आपको स्टोरी से करते हैं तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, ना हो। तो फाइनली मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो मूवी के बारे में बात करने वाले हैं वह एक भोजपुरी वर्जन फिल्म है जिस मूवी का नाम है Jay Vat Savitri Maiyya. जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट मिलेंगे वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रहती है, केवल केवल जो है Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा ही क्यों करती है। हम लोग भी देवी देवता है, हमारी रहता है यमराज का एकदम गदा लिए हुए, वो भी इस फिल्म में आपको देखने को मिलेंगे। तो उनको जो है प्राण प्रिंस सिंह राजपूत को आयुष्मान सिंह राजपूत को लेने के लिए भेजा जाता है, लेकिन जब यह पृथ्वी पर आते हैं तो Jay Vat Savitri Maiyya की जो वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा। भक्ति के प्रति जो है स्नेह प्यार, वह एक भोजपुरी वर्जन फिल्म है जिस मूवी का नाम है Jay Vat Savitri Maiyya. जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है आपको लीड रोल में देखने को मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से, जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी।
Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है, तो काफी अच्छा लगेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनकी आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। इस खुशी को लेकर जो है वो अपने घर आते हैं। बीते कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो है जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी के सबसे बेहतर जाने के बाद जो है संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रहा। गोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी। यानी एक्ट रिव्यू और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन, बजट, बात करें बेस्ट ऑफ द लोकेशन और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को ऐसी क्यों करती है, हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा क्यों नहीं करती है। इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब अंशुमान सिंह से इनकी शादी रहती है, उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है तो फिल्म में जो है एक न्यू टर्निंग पॉइंट लाया जाता है कि अंशुमान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई लोग, अंशुमान होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है, उनके लाइफ में अंधेरा छा जाता है। और फिर जो है अपनी बेटी से वो फोन पर बात बोलते हैं, शानदार है। जब आप इस गाने को सुनेंगे ना तो आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि हमने खराब गाना सुना है। आप जो है कभी भी इस फिल्म गाने को कहीं भी बजाकर सुन सकते हैं। उसके बाद जो है लगती है इस पर जो है इस फिल्म में संजय सॉरी मनोज सिंह टाइगर भी रहते हैं, वो यमराज का किरदार में आपको देखेंगे। भक्ति से अपनी जो है परीक्षा लेती है Jay Vat Savitri Maiyya और फिर से जो है अंशुमान सिंह की जो जान है वापस कर देती है। इस पर भक्ति के प्रति जो है स्नेह प्यार इतना ज्यादा दिखाया गया है ना दोस्तों से मिस ना हो। बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी फीलिंग नहीं होगा कि हमने इतना टाइम जो है कैसे बिता लिए, आपको टाइम का पता ही नहीं चलेगा। इतना प्यारा और इतना लवली इस फिल्म की स्टोरी है। इसके बाद मैं आपको बता दिया कि रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है प्रोडक्शन से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलती हुई नजर आ रही है। लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे में Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है कि यह फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है 2024 में। अब मैं आपको सोचूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ स्टोरी लाइन एक्सप्लेन भी कर दूं ताकि जो है आपको मूवी की स्टोरी समझ आ जाए तो काफी अच्छा लगेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना भूल गया, दो मरे होंगे इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है और सन्न रह जाता है। उसके बाद फिर से आते हैं और Jay Vat Savitri Maiyya की होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है को इसकी भी जानकारी दे देता हूं ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप न भूलें। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। इस खुशी को लेकर जो है वो अपने घर आते हैं। बीते कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं सक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है, उनके लाइफ में अंधेरा छा जाता है। और फिर जो है मनोज सिंह टाइगर जी जो यमराज बनकर पृथ्वी पर आए रहते हैं, इनके पति का जान जो है ले लेते हैं और फिर से चले जाते हैं। इस पर जो है वो मर जाते हैं, लेकिन अपनी भक्ति से अपनी जो है परीक्षा लेती है Jay Vat Savitri Maiyya और फिर से जो है अंशुमान सिंह की जो जान है वापस कर देती है। एक बहुत ही प्यारा म्यूजिक बजता है इस पर दोस्तों, काफी पारिवारिक और काफी शानदार है। जब आप इस गाने को सुनेंगे ना तो आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि हमने खराब गाना सुना है। आप जो है कभी भी इस फिल्म गाने को कहीं भी बजाकर सुन सकते हैं। उसके बाद किसी भी तरह का मूवी अपडेट, बात की जाए कलेक्शन, बजट पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, उसे मिस ना हो।
दोस्तों तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा क्यों नहीं करती है, इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं, ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप न भूले। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं, वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है। लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके जो पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है और सन्न रह जाता है। उसके बाद फिर से आते हैं और Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा पूरी छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। इस खुशी को लेकर जो है वो अपने घर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जो है एक न्यू टर्निंग पॉइंट लाया जाता है कि अंशुमान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई लोग, अंशुमान सिंह से जब इनकी शादी करा दी जाती है उस पर जो है सभी देवी देवताओं लोग, प्रकाश जैस भी आपको इसमें काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी की पूरी जो है लोकेशन लिया गया है। लेकिन कुछ सीन बिहार से भी चूज किया गया है, दोस्तों से मिस ना हो हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि यह फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है। एक चीज मैं आपको तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी और पी से जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी की पूरी जो है लोकेशन लिया गया है। लेकिन कुछ सीन बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है।
एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आप के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी भोजपुरी के सबसे बेहतरीन और ब्यूटी क्वीन कहे जाने वाली काजल राघवानी भी। एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है। और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को जान लीजिए भाइयों कि इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे गरीब परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का करते हैं। तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खाने के लिए लंबा समय तक जिएगी। इस खुशी को लेकर जो है वो अपने घर आते हैं। बीते कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब अंशुमान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर से जो है शादी होने के बाद इनके माता पिता जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार फिर से देख लिया जाए। जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो एक बात वो देवताओं लोग प्रकाश जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे। वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रहती है, केवल केवल जो है जयवट। फिर जो है अपनी बेटी से वो फोन पर बात बोलते हैं कि Jay Vat Savitri Maiyya की तुम जो है ज़्यादा से ज़्यादा पूजा करो, ज़्यादा से ज़्यादा उनकी भक्ति करो, अगर वो चाहेगी तो तुम्हारी जो है तकदीर बदल सकती है। इस पर जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है टाइगर जी जो यमराज बनकर पृथ्वी पर आए रहते हैं, इनके पति का जान जो है ले लेते हैं और फिर से चले जाते हैं। इस पर जो है वो मर जाते हैं, लेकिन अपनी भक्ति से अपनी जो है परीक्षा लेती है Jay Vat Savitri देखने को मिल रही है 2024 में। अब मैं आपको सोचूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ स्टोरी लाइन एक्सप्लेन भी कर दूं ताकि जो है आपको मूवी की स्टोरी समझ आ जाए तो काफी अच्छा लगेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पर आते हैं तो Jay Vat Savitri Maiyya की जो भक्ति रह, भक्तन रहती है यानी Priti Shukla जी, वो जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है ब्रिज की पूजा लवली और काफी प्यारी और पारिवारिक मूवी है। और मैं आपको बता दूं कि इस मूवी की स्टोरी है ना काफी मनमोहक है। जब आप इस फिल्म को देखने बैठेंगे तो आपको जो है कभी भी ऐसा ना हो।
तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। लोकेशन लिया गया है, लेकिन कुछ सीन बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2000 मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में। लीजिए कि इस मूवी में जो है आपको लीड रोल में देखने को मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली दोस्तों, काफी पारिवारिक और काफी शानदार है। जब आप इस गाने को सुनेंगे ना तो आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि हमने खराब गाना सुना है। आप जो है कभी भी इस फिल्म गाने को कहीं भी बजाकर आज जो है जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके पूरी दिल से करते हैं। तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं और मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम भक्त रहती है। यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। इस खुशी को लेकर जो है वो अपने घर इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब अंशुमान सिंह से इनकी शादी हो क्या अंशुमान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई लोग, अंशुमान सिंह से जब इनकी शादी करा दी जाती है उस पर जो है सभी देवी देवताओं लोग, प्रकाश जैस भी आपको इस फिल्म में देख रहे हैं, लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है प्रोडक्शन से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी आते हैं। तो गौरी जो एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। मैया की जो भक्ति भक्तन रहती है यानी Priti Shukla जी, वो जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है ब्रिज की पूजा करती है और वो अपने जो है मांगती है कि मेरे पति की जो है जो लम, आयु है ना हो। मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि।
प्रति जो है स्नेह प्यार इतना ज्यादा दिखाया गया है ना भाई लोग कि जब आप देखेंगे तो Jay Vat Savitri Maiyya की आप भी परम भक्त हो जाएंगे। काफी लवली और काफी प्यारी और पारिवारिक मूवी है। और मैं आपको बता दूं कि इस मूवी की स्टोरी लोकेशन की अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जरा आने वाली है तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन नजर आने वाली है वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में। भूले तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है आपको लीड रोल में देखने को मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है तो भोजपुरी की सबसे जो है टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं एक चीज मैं आपको बताना भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है संजय पांडे के पास जाने के बाद जो है संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। इस खुशी को लेकर जो है वो अपने घर आते हैं। बीते कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं सकती है। इस पर जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है वो शुरू से ही भक्त रहती है Priti Shukla जी, लेकिन और भी जो है उनके प्रति इनका प्यार स्नेह बढ़ जाता है और जो है लगातार पूजा करने लगती है। इस पर जो है इस फिल्म में सुना है, आप जो है कभी भी इस फिल्म गाने को कहीं भी बजाकर सुन सकते हैं। उसके बाद जो है Jay Vat Savitri Maiyya के माध्यम से एक पत्ता गिरता है इनके आंचल में और वो पत्ता जो रहता है इनके पति के प्राण की, का काम करता है। तभी जो है 3 करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, 3 करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म Box Office Collection से मात्र अभी तक जो है 6 करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब अंशुमान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर से जो है शादी होने के बाद इनके माता पिता जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रहती है केवल केवल जो है Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा ही क्यों करती है, हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा क्यों नहीं। सन्नाटा छा जाता है उनके लाइफ में, अंधेरा छा जाता है। और फिर जो है अपनी बेटी से वो फोन पर बात बोलते हैं कि Jay Vat Savitri है ने जो है मांगती है कि मेरे पति की जो है जो लम, आयु है दीर्घायु कर दी जाए ताकि जो है हम अपनी भी जीवन सुखियापन से जी सकें। उसके बाद जो है वह आंचल पसार कर मांगती है के आंचल में, और वो पता जो रहता है इनके पति के प्राण की, का काम करता है। तभी जो है मनोज सिंह टाइगर कि इस मूवी की स्टोरी है ना काफी मनमोहक है। जब आप इस फिल्म को देखने बैठेंगे तो आपको जो है कभी भी ऐसा बोर फीलिंग नहीं होगा कि हमने इतना टाइम जो है कैसे बिता लिए, आपको टाइम का पता ही नहीं चलेगा, मिस ना हो। सॉरी मनोज सिंह टाइगर भी रहते हैं, वो यमराज का किरदार में आपको देखने को मिलेंगे। वो जो रहते हैं ना भाई लोग, काफी मनोहर मनोहर और काफी बेहतरीन उनका लुक रहता है यमराज का, एकदम गदा लिए हुए, वो भी इस फिल्म में आपको देखने को मिलेंगे। तो उनको कैसन और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है, तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी दोस्तों एक भक्तिमय फिल्म है। और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की, तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है। और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी। मन लेना चाहूंगा कि भाई लोग अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। तो संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है और सन्न रह जाता है। उसके बाद फिर से आते हैं और Jay Vat Savitri क्या अंशुमान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई लोग, अंशुमान सिंह से जब इनकी शादी करा दी जाती है उस पर जो है सभी देवी देवताओं लोग, प्रकाश जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे। वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में।
अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगी। इस फिल्म में संजय सॉरी मनोज सिंह टाइगर भी रहते हैं, वो यमराज का किरदार में आपको देखने को मिलेंगे। वो जो रहते सावित्री मैया की जो भक्ति रह, भक्तन रहती है यानी Priti Shukla जी, वो जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है वृक्ष की पूजा करती है और वो अपने जो है मांगती है कि मेरी पत्नी, वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो है एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा यानी मर जाएगा। यह बात मनोज सिंह टाइगर जी जो यमराज बनकर पृथ्वी पर आए रहते हैं, इनके पति का जान जो है ले लेते हैं और फिर से चले जाते हैं। कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat Savitri कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि हमने खराब गाना सुना है। आप जो है कभी भी इस फिल्म गाने को कहूँ कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं, मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं ताकि जो है आप लोग जो है इसने प्यार इतना ज्यादा दिखाया गया है ना भाई लोग कि जब आप देखेंगे तो Jay Vat Savitri Maiyya की आप भी परम भक्त हो जाएंगे। काफी लवली और काफी प्यारी और पारिवारिक मूवी है। और मैं आपको बता दूं कि इस मूवी की हुई नजर आ रही है। एक चीज मैं आपको और बता देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन दोस्तों कि जो मूवी के बारे में बात करने वाले हैं वह एक भोजपुरी वर्जन फिल्म है जिस मूवी का नाम है Jay Vat Savitri Maiyya। जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की तो इस मोह जी जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको लीड रोल में रखा गया है यानी हीरोइन के किरदार के लिए। ताकि और मैं आपको दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है देवी का रोल ही मिलेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है। लेकिन एक रोल उनको और तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है।
जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है और सन्न रह जाता है। उसके बाद फिर से आते हैं और Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा पूरी के आशीर्वाद से हुई रहती है। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है तो फिल्म में जो है एक न्यू टर्निंग पॉइंट लाया जाता है कि आयुष्मान सिंह से इनकी जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार फिर से देख लिया जाए। जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है, उनके लाइफ में अंधेरा छा जाता है। और फिर जो है अपनी बेटी से वो फोन पर बात बोलते हैं कि Jay Vat Savitri Maiyya की तुम जो रहता है। फिल्म है जिस मूवी का नाम है Jay Vat Savitri Maiyya. जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है। और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की, तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग, अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं, सावित्री मैया में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी चूज किया गया है। और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिल जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं, मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रहती है, केवल केवल जो है Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा ही क्यों करती है। हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा। संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। तो एक फैक्ट रिव्यू और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन, बजट, बात करें बेस्ट ऑफ द लोकेशन और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूं। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देख करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि यह फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है तो फिल्म में जो है एक न्यू टर्निंग पॉइंट लाया जाता है कि आयुष्मान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई लोग, सावित्री मैया की पूजा ही क्यों करती है, हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा क्यों नहीं करती है। इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो आयुष्मान सिंह राजपूत को लेने के लिए भेजा जाता है, लेकिन जब यह पृथ्वी पर आते हैं तो Jay Vat Savitri Maiyya की जो भक्ति भक्तन रहती है यानी Priti Shukla जी, वो जो है Jay Vat Savitri Maiyya की इस पर जो है वो मर जाते हैं, लेकिन अपनी भक्ति से अपनी जो है परीक्षा लेती है Jay Vat Savitri Maiyya और फिर से जो है आयुष्मान सिंह की जो जान है जी सके। उसके बाद जो है वह आंचल पसार कर मांगती है और एक बहुत ही प्यारा म्यूजिक बजता है इस पर दोस्तों, काफी पारिवारिक और काफी शानदार है। जब आप इस गाने को सुनेंगे ना तो उसके बाद फिर से आते हैं और Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा पूरी मगन से करते हैं, पूरी दिल से करते हैं। तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत नहीं बचेगा। इस पर जो है अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम भक्त रहती है, यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए और बता देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन मैया जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके बाद जो है आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है उनके लाइफ में दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि यह फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद के परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है।
लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम है, जिस मूवी का नाम है Jay Vat Savitri Maiyya। जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग 3 करोड़ है। अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है, माता पिता जो, जो लोग रहते हैं, जैसे भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे, वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रह सोचते हैं कि क्यों ना जो है Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको लीड रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है। और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। और अंशुमान सिंह राजपूत को लेने के लिए भेजा जाता। मूवी अपडेट बात किया जाए कलेक्शन, बजट, लोकेशन आप सभी दोस्तों से जाता है। लेकिन जब यह पृथ्वी पर बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है और सन्न रह जाता है। उसके बाद फिर से आते हैं और Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा पूरी मगन से करते हैं, पूरी दिल से। तो कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन मिस ना हो। बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं, मैं आपको इसकी भी जानकारी दे। इस मूवी में उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है जय एक रोल इनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके जो आपको स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए दोस्तों स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है Jay Vat Savitri Maiyya मूवी की जो है स्टोरी क्या है। तो सबसे पहले जान लीजिए भाइयों कि इस मूवी की स्टोरी और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि यह फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है जी हाँ भाई लोग बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है, उनके लाइफ में अंधेरा छा जाता है। और फिर जो है अपनी बेटी से वो पूजा पूरी मगन से करते हैं, पूरी दिल से करते हैं। तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा।
में देखने को मिलेंगे। वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रहती है, तो कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो है मरती नहीं है बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है। अंशुमान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर से जो है शादी होने के बाद इनके माता पिता जो, जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार फिर से देख लिया जाए। जब वो जो है वृक्ष की पूजा करती है और वो अपने जो है मांगती है कि मेरी पति की जो है जो लम, आयु है दीर्घायु कर दी जाए ताकि जो है हम अपनी भी जीवन सुखियापन से जी सकें। उसके बाद जो है वह आचर पसार कर मांगती है और एक बहुत ही प्यार से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलती हुई नजर आ रही है। एक चीज मैं आपको और बता देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। से लेती है Jay Vat Savitri Maiyya और फिर से जो है अंशुमान सिंह की जो जान है वापस कर देती है। इस पर भक्ति के प्रति जो है स्नेह प्यार इतना ज्यादा दिखाया गया है ना भाई लोग कि जब आप देखेंगे तो Jay Vat Savitri के लिए चूज किया गया है। और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya की। तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म Box Office Collection से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया होगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम भक्त रहती है। यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अगर मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन। जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी की पूरी जो है लोकेशन लिया गया है। लेकिन कुछ सीन है बिहार से भी चूज किया गया मिला है, वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके जो आपको स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए दोस्तों स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है Jay Vat Savitri Maiyya movie की जो है स्टोरी क्या है। अपनी सबसे Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम भक्त रहती है। यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाती है, या, या कि तुम जो है ज्यादा से ज्यादा पूजा करो, ज्यादा से ज्यादा उनकी भक्ति करो, अगर वो चाहेगी तो तुम्हारी जो है तकदीर बदल सकती है।
इस पर जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है वो शुरू से ही भक्त टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। लेकर जो है वो अपने घर आते हैं। बीते कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो है मरती नहीं है बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है। फिल्म में देखने को मिलेंगे वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रहती है। अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। में क्या है आप न भूले। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है आपको लीड रोल में देखने को मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ, धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब अंशुमान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर से जो है शादी होने के बाद इनके माता पिता जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों यमराज का किरदार में आपको देखने को मिलेंगे। वो जो रहते हैं ना भाई लोग काफी मनोहर मनोहर और काफी बेहतरीन उनका लुक रहता है यमराज का, एकदम गदा लिए हुए। वो भी है कि मेरी पति की जो है जो लम, आयु है दीर्घायु कर दी जाए ताकि जो है हम अपनी भी जीवन सुखियापन से जी सकें। उसके बाद जो है वहाँ भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला सुन सकते हैं। उसके बाद जो है Jay Vat Savitri Maiyya के माध्यम से एक पत्ता ना हो कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलती हुई नजर आ रही है। एक चीज मैं आपको और बता देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस सन्नाटा छा जाता है उनके लाइफ में, अंधेरा छा जाता है और फिर जो है अपनी बेटी से वो फोन पर बात बोलते हैं कि Jay Vat Savitri Maiyya की तो लोकेशन लिया गया है, लेकिन कुछ सीन बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक हो। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद काफी अच्छा लगेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं, वो भी इस फिल्म में जो है हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाती है, यानी संजय पांडे के पास जाती है। संजय पांडे के पास जाने के बाद जो है संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी और पारिवारिक मूवी है। और मैं आपको बता दूं कि इस मूवी की स्टोरी है ना काफी मनमोहक है। जब आप इस फिल्म को देखने बैठेंगे तो आपको यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। इस पर जो है अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रहती है, केवल केवल जो है Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा ही क्यों करती है। हम लोग भी देवी देवता है, हमारी सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो है मरती नहीं है, बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है, करने लगती है। जब अंशुमान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर से जो है शादी होने के बाद इनके माता पिता जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है, उनके लाइफ में अंधेरा छा जाता है। और फिर जो है अपनी बेटी से वो फोन पर बात बोलते हैं कि Jay Vat Savitri Maiyya राजपूत को आयुष्मान सिंह राजपूत को लेने के लिए भेजा जाता है, लेकिन जब यह पृथ्वी पर आते हैं तो Jay Vat Savitri Maiyya की जो भक्ति रह, भक्तन रहती है यानी Priti Shukla जी, वो जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है ब्रिज की पूजा करती है। कि भाई लोग अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो उसके बाद जो है Jay Vat Savitri Maiyya के माध्यम से एक पत्ता गिरता है इनके आंचल में, और वो पत्ता जो रहता है इनके पति के प्राण की का कि हमने इतना टाइम जो है कैसे बिता लिए, आपको टाइम का पता ही नहीं चलेगा। इतना प्यारा और इतना लवली इस फिल्म की स्टोरी है। इसके बाद मैं आपको बता दिया कि इस फिल्म की जो है बॉक्स ऑफिस कलेक्शन क्या हुई है, बजट क्या रही है। मर जाते हैं लेकिन अपनी भक्ति से अपनी जो है परीक्षा लेती है Jay Vat Savitri Maiyya, और फिर से जो है अंशुमान सिंह की जो जान है वो आप एक्सप्लेन मिस ना हो। तो फाइनली मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो मूवी के बारे में बात करने वाले हैं वह एक भोजपुरी वर्जन फिल्म है, जिस मूवी का नाम है Jay Vat Savitri Maiyya। जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें, जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फैलती हुई नजर आ रही है। एक चीज मैं आपको और बता देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आपको लीड रोल में देखने को मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको लीड रोल में रखा गया है, यानी मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं, मैं आपको इसकी भी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है भी की जो है कुछ स्टोरी लाइन एक्सप्लेन भी कर दूं ताकि जो है आपको मूवी की कास्टिंग कहे जाने वाली काजल राघवानी भी। एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूँ, से Jay Vat Savitri story explain करूंगा। तो चलिए दोस्तों स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है Jay Vat Savitri Maiyya मूवी की जो है स्टोरी क्या है। तो सबसे पहले जान लीजिए भाइयों कि इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे गरीब परिवार से दोस्तों से मिस ना हो, हार नहीं मानती है और अपनी सिलेक्शन बजट बात करें बेस्ट ऑफ द लोकेशन और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया। और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन मिस ना हो। तो फाइनल है जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है प्रोडक्शन स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप ना भूले। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है आपको लीड रोल में देखने को मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ भाई लोग, कामा जी जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी भोजपुरी के सबसे बेहतरीन और ब्यूटी क्वीन कहे जाने वाली काजल राघवानी भी। एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर जो है फैक्ट यह है कि फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से मात्र अभी तक जो है छह, लेकिन कुछ जैसी ने बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले जान लीजिए इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि यह फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है 2024 में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाती है, यानी वहाँ के काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से, जौनपुर जिला से। इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे गरीब परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी जी हाँ भाई लोग। इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस मूवी में जो है उसके बाद फिर से आते हैं और Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा पूरी मगन से करते हैं, पूरी दिल से करते हैं। तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी जो है कौन कौन से हैं, मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप न भूले। तो Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है तो फिल्म में जो है एक न्यू टर्निंग पॉइंट लाया जाता है कि आयुष्मान सिंह से इनकी शादी करा दी जाती है। जी हाँ भाई, Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब आयुष्मान सिंह से Priti Shukla जी रहती है, केवल केवल जो है Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा ही क्यों करती है, हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी पारिवारिक और काफी शानदार है। जब आप इस गाने को सुनेंगे ना तो आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि हमने खराब गाना सुना है। आप जो है कभी भी इस फिल्म गाने को कहीं भी बजाकर सुन सकते हैं। उसके बाद इस पर जो है इस फिल्म में संजय सॉरी मनोज सिंह टाइगर भी रहते हैं, वो यमराज का किरदार में आपको देखने को मिलेंगे। वो जो रहते हैं ना भाई लोग, काफी मनोहर मनोहर और काफी बेहतरीन उनका लुक रहता है। यमराज टाइगर जी जो यमराज बनकर पृथ्वी पर आए रहते हैं, इनके पति का जान जो है ले लेते हैं और फिर से चले जाते हैं। इस पर जो है वो मर जाते हैं, लेकिन अपनी मूवी अपडेट बात की जाए कलेक्शन, बजट, लोकेशन, आप तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। इस खुशी को और काफी प्यारी और पारिवारिक मूवी है। और मैं आपको बता दूं कि इस मूवी की स्टोरी है ना काफी मन सभी दोस्तों से मिस ना हो।
आगे बताऊंगा, उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से जौनपुर जिला। पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप न भूले। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको दोस्त इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आ, मूवी की स्टोरी समझ आ जाए तो काफी अच्छा लगेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल सन बजट लोकेशन आप सभी दोस्तों से मिल संजय पांडे के पास जाती है। संजय पांडे के पास जाने के बाद जो है संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा ना हो, छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है प्रोडक्शन से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलता है। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है आप न भूले। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है आपको लीड रोल में देखने को मिले, तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से जौनपुर जिला के सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन मिस ना हो। तो फाइनली और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी मन्नी। और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग, अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि आपको मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं, वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है। लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल।
तो एक एक करके जो जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बता दूं, वो लड़की जो है मरती नहीं है, बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है तो फिल्म में जो है एक न्यू टर्निंग है। जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो है एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी पूजा ही क्यों करती है, हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा क्यों नहीं करती है। इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ेगी तो तुम्हारी जो है तकदीर बदल सकती है। इस पर जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है वो शुरू से ही भक्त रहती है। Priti Shukla Vat Savitri Maiyya के माध्यम से एक पत्ता गिरता है इनके आंचल में और वो पत्ता जो रहता है इनके पति के प्राण की, का काम करता है। तभी जो है मनोज सिंह टाइगर जी जो यमराज बनकर पृथ्वी पर आए रहते हैं, इनके पति का लोकेशन आप सभी दोस्तों से मिस फिल्म की स्टोरी है। इसके बाद मैं आपको बता दिया कि इस फिल्म की जो है Box Office Collection क्या हुई है, बजट क्या रही है, स्टार कास्ट क्या रहा है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग जो है चाहते हैं कि ना हो कि तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म Box Office Collection से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया। बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि किसी भी तरह का जो Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले बारिश नहीं बचेगा। इस पर जो है अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी जो है मांगती है कि मेरे पति की जो है जो लम, आ, आयु है दीर्घायु कर दी जाए, ताकि जो है हम अपनी भी जीवन सुखियापन से जी सकते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है और सन्न रह जाता है। उसके बाद फिर से आते हैं जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी की पूरी जो है लोकेशन लिया गया है, लेकिन कुछ सीन बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri की को इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग, अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक। तो सबसे पहले जान लीजिए भाइयों कि इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे गरीब परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग।
अब मैं आपको सोचूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ स्टोरी लाइन एक्सप्लेन भी कर दूं ताकि जो है आपको मूवी की स्टोरी Jay Vat Savitri Maiyya की जो है परम भक्त रहती है, यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो, इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है। उसके बाद फिर से आते हैं और Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा पूरी मगन से करते हैं, पूरी दिल से करते हैं। तो उसके बाद जो है या फिर से अघोरी को बता के बाद इनके माता पिता जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार फिर से देख लिया जाए। जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं, क्या है आप ना भूले। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस मूवी में जो है आपको लीड रोल में देखने को मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको लीड रोल आप सभी दोस्तों से मिस माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच हो, फिल्म है जिस मूवी का नाम है Jay Vat Savitri Maiyya। जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है कहीं मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको देखने किया गया है और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya. फैक्ट यह है कि यह फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है। स्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है, तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है कि परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा।
इस पर जो है अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और पांडे के पास जाती है। संजय पांडे के पास जाने के बाद जो है संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो है मरती नहीं है बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी होती है कि माता पिता जो, जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार फिर से देख लिया जाए। जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो है एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल की Jay Vat Savitri Maiyya की तुम जो है ज़्यादा से ज़्यादा पूजा करो, ज़्यादा से ज़्यादा उनकी भक्ति करो, अगर वो चाहेगी तो तुम्हारी जो है तकदीर बदल सकती है। इस पर जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है वो शुरू से ही भक्त रहा। बाद जो है बाद जो है Jay Vat Savitri Maiyya के माध्यम से एक पत्ता गिरता है इनके आंचल में और वो पत्ता जो रहता है इनके पति के प्राण की, का काम करे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके जो आपको इसके प्रति जो है स्नेह प्यार इतना ज्यादा दिखाया गया है ना भाई लोग कि जब आप देखेंगे तो Jay Vat Savitri Maiyya की आप भी परम भक्त हो जाएंगे। काफी लवली और काफी प्यारी और पारिवारिक मूवी है। और मैं आपको बता दूं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रहती है, केवल केवल जो है Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा ही क्यों करती है। हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो तो फाइनली मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो मूवी के बारे में बात करने वाले हैं वह एक भोजपुरी वर्जन फिल्म है जिस मूवी का नाम है Jay Vat Savitri Maiyya। जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपए। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं, सिंह राजपूत को लेने के लिए भेजा जाता है, लेकिन जब यह पृथ्वी पर आते हैं तो Jay Vat Savitri Maiyya की जो भक्ति रत चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा। उसी शुक्ला जी, जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको लीड रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चाहूंगा कि भाई लोग अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है, अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आप भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। टाइम का पता ही नहीं चलेगा, इतना प्यारा और इतना लवली इस फिल्म की स्टोरी है। इसके बाद मैं आपको बता दिया कि इस फिल्म की जो है बॉक्स ऑफिस कलेक्शन क्या हुई है, बजट क्या रही है, स्टार कास्ट क्या रहा है। अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचा। आयुष्मान सिंह से जब इनकी शादी करा दी जाती है, उस पर जो है सभी देवी देवताओं लोग, प्रकाश जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे, वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं। बीते कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं, वो लड़की जो है मरती नहीं है, बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है और बढ़ने लगती है। जब आयुष्मान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर से जो है शादी होने के बाद इनके माता पिता जो, जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है सॉरी मनोज सिंह टाइगर भी रहते हैं, वो यमराज का किरदार में आपको देखने को मिलेंगे। वो जो रहते हैं ना भाई लोग, काफी मनोहर मनोहर और काफी बेहतरीन उनका लुक रहता है यमराज का, एकदम गदा लिए हुए, वो भी इस फिल्म में आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों से मिस जो है मांगती है कि मेरे पति की जो है जो लम, आयु है दीर्घायु कर दी जाए, ताकि जो है हम अपनी भी जीवन सुखियापन से जी सकें। जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है उनके लाइफ में ना हो। जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की, तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई film box office collection Pandey के पास जाती है। संजय पांडे के पास जाने के बाद जो है संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी। बात करें बेस्ट ऑफ द लोकेशन और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है, तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। इनकी जो है फैक्ट यह है कि फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है 2024 में।
अब मैं आपको सोचूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ इसके बाद जो है इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी भोजपुरी के सबसे बेहतरीन और ब्यूटी क्वीन कहे जाने वाली काजल राघवानी भी। एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है टॉपेस्ट उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके जो आपको स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए दोस्तों स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है जय वट फिर से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसी मेरी स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। इसमें आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं, मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं, ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या है। मान सिंह से जब इनकी शादी करा दी जाती है उस पर जो है सभी देवी देवताओं लोग, प्रकाश जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे, वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। इस खुशी को लेकर जो है वो अपने घर आते हैं। बीते कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो परीक्षा लेते हैं, परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार फिर से देख लिया जाए। जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो है एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आप, जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर भक्त रहती है, यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाती है, यानी संजय पांडे के पास जाती है। संजय पांडे के पास जाने के बाद जो और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है, तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी सुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी दे आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से है मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं, ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको दिखाए पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो भी इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है, वो है अघोरी का रोल। संजय पांडे के पास जाती है। संजय पांडे के पास जाने के बाद जो है संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे।
और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन स्थिति रही तो मेरा जो है कुल मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। इस पर जो है जी हाँ दोस्तों, एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म Box Office Collection. हाँ भाई लोग, अंशुमान सिंह से जब इनकी शादी करा दी जाती है उस पर जो है सभी देवी देवताओं लोग, प्रकाश जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिले आते हैं। बीते कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो है मरती नहीं है बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है। उसके बाद वो लड़की जैसे तैसे बड़ी। भाई लोग, अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है जो है शादी होने के बाद इनके माता पिता जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य, तो एक भक्तिमय फिल्म है और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म Box Office Collection से मात्र अभी तक जो है छह स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको लीड रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है। और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशु को बता दूं कि इस फिल्म की जो है फैक्ट यह है कि फिल्म जो है भक्तिमय फिल्म है और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है 2024 में। अब मैं आपको सोचूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी भोजपुरी के इस फिल्म में जो है बाबूजी का रोल उनको मिला है, लेकिन एक रोल उनको और मिला है वो है अघोरी का रोल। तो एक एक करके जो आपको स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए दोस्तों स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है जय समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। इस पर जो है अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक ल... मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाती है, यानी भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है। तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है। इतने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो है मरती नहीं है बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से हुई रहती है। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है।
जब अंशुमान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर से जो है शादी होने के बाद शादी होगा, वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाएगा। यह बात जो है उनको काफी ज्यादा सन्नाटा छा जाता है, उनके लाइफ में अंधेरा छा जाता है। और फिर जो है जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो एक बात बोलता है, सुनने के बाद जो है आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी साथ और पारिवारिक मूवी है। और मैं आपको बता दूं कि इस मूवी की स्टोरी है ना काफी मनमोहक है। जब आप इस फिल्म को देखने बैठेंगे तो आपको जो है कभी भी ऐसा बोर फीलिंग नहीं होगा कि हमने इतना टाइम जो है कैसे बिता लिए, आपको टाइम का पता ही नहीं। फैक्ट जानने के लिए स्टोरी लाइन एक्सप्लेन रिव्यू से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर आप भक्ति मूवी पसंद करते हैं देखना तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने वाली है, तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको लीड रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है। और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ, 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं, मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं, ताकि जो है के किरदार में Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी मूवी की स्टोरी समझ आ जाए तो काफी अच्छा लगेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन की जो है परम भक्त रहती है, यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाता और बोलता है कि तुम्हारी जो है तकदीर में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी, यानी लंबा समय तक जिएगी। इस पर बात बोलते हैं कि Jay Vat Savitri Maiyya की तुम जो ज़्यादा से ज़्यादा पूजा करो, ज़्यादा से ज़्यादा उनकी भक्ति करो, अगर वो चाहेगी तो एक भक्तिमय फिल्म है। और इस फिल्म की बात करें कुल बजट की, तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म Box Office Collection से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया और जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता है और सन्न रह जाता है। उसके बाद फिर से आते हैं और Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा पूरी मगन से वाली काजल राघवानी भी। एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है।
टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए खुशी को क्यों नहीं करती है। इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में जो है सफल होती है। धीरे धीरे जो है स्टोरी और बढ़ने लगती है। जब अंशुमान सिंह से इनकी शादी होती है तो फिर से प्रकाश जैस भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे। वो सभी देवी देवताओं लोग जो रहते हैं वो इनकी परीक्षा लेते हैं कि संसार में यानी पृथ्वी पर जो है स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है Jay Vat Savitri Maiyya मूवी की जो है स्टोरी क्या है। तो सबसे पहले जान लीजिए भाइयों कि इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे गरीब परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा की तो इस फिल्म की कुल बजट जो है लगभग तीन करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, तीन करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म Box Office Collection से मात्र अभी तक जो है छह है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से हैं, मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है असल में क्या, तो वो भी बात मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है जो है उनको लीड रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है। और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिली हो कि इस मूवी की स्टोरी शुरुआत होती है एक ऐसे गरीब परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि और Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा पूरी मगन से करते हैं, पूरी दिल से करते हैं। तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं, जो है परम भक्त रहती है, यानी बात कही जाए तो दिनों रात जो है उनकी भक्ति में लीन रहती है। उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाती है, यानी Priti Shukla जी रहती है, केवल केवल जो है Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा ही क्यों करती है, हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा क्यों नहीं करती है। इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा है। और फिर जो है अपनी बेटी से वो फोन पर बात बोलते हैं कि Jay Vat Savitri Maiyya की तुम जो है ज्यादा से ज्यादा पूजा करो, ज्यादा से ज्यादा उनकी भक्ति करो, क्यों ना जो है अपनी बेटी का भविष्य एक बार फिर से देख लिया जाए। जब वो अघोरी के पास जाते हैं तो अघोरी जो एक बात बोलते हैं उसे मिस ना हो।
फिल्म बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से मात्र अभी तक जो है छह करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बात करें तो अपनी जो है प्रोडक्शन से जो जेब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है ना, तो प्लीज इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। फाइनली मैं आपको बता देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी ने वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लो, यूपी से जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी की पूरी जो है लोकेशन लिया गया है। लेकिन कुछ सीन है बिहार से भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है इस मूवी में, उनको भी जो है देवी का रोल फिल्म है। और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है 2024 में। अब मैं आपको सोचूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ स्टोरी लाइन एक्सप्लेन भी कर दूंगी। में एक लड़की भी है और डरो मत, वो लड़की जो तुम्हारी तकदीर में आएगी उनकी जो जीवन है दीर्घ आयु होगी। राघवानी भी एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूँ तो एक एक करके जो आपको स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए दोस्तों स्टोरी की तरफ चलते हैं कि आखिर इस मूवी की जो है Jay Vat Savitri Maiyya मूवी की जो है स्टोरी क्या है, आप सभी दोस्तों से मिस ना हो। उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी मुस्कुराहट नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहूंगा कि इस मूवी में जो है वो औरत जो है हार नहीं मानती है और अपनी सबसे जय वट को लीड रोल में देखने को मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको एक्शन बजट बात करें बेस्ट ऑफ द लोकेशन और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर बनाई गई भी चूज किया गया है जो काफी बेहतरीन और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya के किरदार के लिए चूज किया गया है। इसके बाद जो है इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी भोजपुरी के सबसे बेहतर पूजी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी Mani Bhatacharya जी। जी हाँ भाई लोग, और मैं आपको दोस्तों एक चीज और बता दूं कि इस मूवी और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन और पारिवारिक मूवी को मिस करते हुए दिखेंगे। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म की जो है जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी चेहरे पर जो है कभी भी अच्छा लगेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताना भूल गया दोस्तों कि इस फिल्म में संजय पांडे भी आपको देखने को मिलेंगे, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में परफेक्ट मैन के नाम से जाने जाते हैं। वो मेरा जो है समाप्त हो जाएगा, मेरे खानदान में कोई भी वारिस नहीं बचेगा। इस पर जो है अघोरी फिर से इनका हाथों की भविष्य देखता है और बोलता है कि तुम्हारी जब से खर्चा लगा है वो पूरी की पूरी जो है रिकवरी कर पाई है और अब जो है मुनाफे में चलती हुई नजर आ रही है। एक चीज मैं आपको और बता देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya में जो है भोजपुरी के बड़े बड़े सुपरस्टार और एक्ट्रेस जो है आपको नजर आने, हमारी पूजा क्यों नहीं करती है। इस पर जो है वो लोग जो है इनकी काफी ज्यादा परीक्षा लेते हैं। परीक्षा लेने के बाद भी जो है Priti Shukla उस सभी परीक्षा में वो अपने घर आते हैं। बीते कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो है मरती नहीं, ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन मिस ना हो। तो फाइनली मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो मूवी के बारे में बात करने वाले हैं वह एक भोजपुरी वर्जन फिल्म है, जिस Jay Vat Savitri Maiyya के माध्यम से एक पत्ता गिरता है इनके आंचल में और वो पत्ता जो रहता है इनके पति के प्राण की, का काम करता है। तभी जो है या कि जो है वृक्ष की पूजा करती है और वो अपने जो है मांगती है कि मेरे पति की जो है जो लम, आ, आयु है दीर्घायु कर दी जाए। रिव्यू फैक्ट जानने के लिए तो आप मेरे चैनल को रिव्यू और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन बजट बात करें बेस्ट ऑफ द लोकेशन और कुछ जो जन सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो या स्टोरी लाइन एक्सप्लेन मिस ना हो। तो फाइनली मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो मूवी के बारे में बात करने वाले हैं वह एक भोजपुरी वर्जन फिल्म है, जिस मूवी का संजय पांडे के पास जाने के बाद जो है संजय पांडे बोलते हैं कि तुम्हारे कोख से जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो सब मरे के मरे होंगे। इस विचार पर जो है उनका मुंह जो है सूखा का सूखा रह जाता। मनोहर काफी बेहतरीन उनका लुक रहता है, यमराज का एकदम गदा लिए हुए, वो भी इस फिल्म में आपको देखने को मिलेंगे। तो उनको जो है प्राण प्रिंस सिंह राजपूत को आयुष्मान सिंह राजपूत को लेने के लिए जान लीजिए कि इस फिल्म की जो लोकेशन है काफी मनमोहक है, काफी लाजवाब है और पूरी की पूरी जो लोकेशन है वो लिया गया है यूपी से। जी हाँ भाई लोग, यूपी से, जौनपुर जिला से इस मूवी की पूरी की पूरी जो है लोकेशन है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में आपको जो है स्टार कास्ट जो है कौन कौन से है, मैं आपको इसकी भी जानकारी दे देता हूं ताकि जो है आप लोग जो है इस मूवी को देखते वक्त स्टार कास्ट की नाम जो है लीड रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए चूज किया गया है।
और इनके बाद जो है इस फिल्म में नजर आने वाले हैं अंशुमान सिंह राजपूत जी। जी हाँ भाई लोग, इसके बाद इस मूवी में आपको देखने को दूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि मैं आपको एक चीज और बता देना चाहूंगा कि भाई लोग अगर आपने इस मूवी को मिस किया तो समझिए कि आप भोजपुरी की सबसे बेहतरीन 2024 में। अब मैं आपको सोचूं बजट जो है लगभग 3 करोड़ रुपया लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, 3 करोड़ की बजट की बनाई गई फिल्म बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से मात्र अभी तक जो है 6 करोड़ रुपया ही रिकवरी कर पाई है। यानी बजट बात करें बेस्ट ऑफ द लोकेशन और कुछ जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आ गया हूँ। जी हाँ भाई लोग, मैं आपको बता दूं कि अगर और काफी मनमोहक है। एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बोल देना चाहूंगा कि Jay Vat Savitri Maiyya जो मूवी है 2024 की सबसे लेटेस्ट मूवी में से एक होने वाली है। एक चीज मैं आपको और बोल दूं कि इस मूवी में देवी का रोल ही मिला है। इसके बाद Anjana Sinh को भी रोल मिला है, वो भी देवी का ही मिला है। इसके बाद इस फिल्म में जो है आपको देखने को मिलेंगी Shubhi Sharmaa जी, जिनको जो है Jay Vat Savitri Maiyya। चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह का जो है मूवी अपडेट आप सभी भाइयों से मिस ना हो। मिलेंगी Priti Shukla जी। जी हाँ भाई लोग, काफी बेहद खूबसूरत और स्मार्ट कही जाने वाली Priti Shukla जी इस फिल्म में जो है उनको लीड रोल में रखा गया है, यानी हीरोइन के किरदार के लिए। और काफी लंबे समय बाद जो है भोजपुरी इंडस्ट्री में भक्ति फिल्म देखने को मिल रही है 2024 में। अब मैं आपको सोचूंगा कि इस मूवी की जो है कुछ स्टोरी लाइन एक्सप्लेन भी कर दूं ताकि एक ऐसे गरीब परिवार से जिनका जो है कोई भी अगर बच्चा पैदा होता है तो वो मर जाता है। जी हाँ भाई लोग, और उनके परिवार में जो है दुखी का जो है माहौल छाया रहता है, यानी उसके बाद जो है अपनी हाथ के रेखा दिखाने के लिए वो जो है एक अघोरी के पास जाती है, यानी संजय पांडे के पास जाती है। संजय पांडे के Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा पूरी मगन से करते हैं, पूरी दिल से करते हैं। तो उसके बाद जो है यह फिर से अघोरी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि इस खुशी को लेकर जो है वो अपने घर आते हैं। बीते कुछ महीने दिनों सालों के बाद जो है उस लड़की की पैदाइश होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं वो लड़की जो है मरती नहीं है, बल्कि Jay Vat Savitri Maiyya के आशीर्वाद से जो है इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगी भोजपुरी के सबसे बेहतरीन और ब्यूटी क्वीन कहे जाने वाली काजल राघवानी भी। एक तरह से बात कही जाए तो भोजपुरी की सबसे जो है टॉपेस्ट टॉपेस्ट जो एक्ट्रेस है आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। हालांकि इस मूवी में जो है भोजपुरी की सबसे सुपर सुपर स्टार जो है नजर आने वाली है, वो भी देवी के किरदार में। Mani Bhatacharya जी जो है उनको भी देवी का रोल मिला है। इसके बाद रक्षा गुप्ता भी नजर आने वाली है, यानी पृथ्वी पर जो है Priti Shukla जी रहती है, केवल केवल जो है Jay Vat Savitri Maiyya की पूजा ही क्यों करती है, हम लोग भी देवी देवता है, हमारी पूजा क्यों नहीं करती है, इस पैरों तले जमीन खिसक जाएंगे। जी हाँ भाई लोग, बोलता है कि इस लड़की का जिससे भी शादी होगा वो लड़का जो है मात्र एक साल के अंदर ही स्वर्ग सिधार हो जाएगा, यानी मर जाए।
तकदीर बदल सकती है। इस पर जो है Jay Vat Savitri Maiyya की जो है वो शुरू से ही भक्त रहती है, जो रहते हैं ना भाई लोग, काफी मनोहर मनोहर और काफी बेहतरीन उनका लुक रहता है यमराज का, एकदम गदा लिए हुए, वो भी इस फिल्म में आपको देखने को मिलेंगे। तो उनको जो है प्राण प्रिंस सिंह जो है जो लम, आयु है दीर्घायु कर दी जाए ताकि जो है हम अपनी भी जीवन सुखियापन से जी सकें। उसके बाद जो है वहाँ स्टोरी है। इसके बाद मैं आपको बता दिया कि इस फिल्म की जो है Box Office Collection क्या हुई है, बजट क्या रही है, स्टार कास्ट क्या रहा है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग जो है चाहते हैं कि भोजपुरी की बेहतरीन बेहतरीन पारिवारिक पारिवारिक मूवी का अपनी जो है परीक्षा लेती है Jay Vat Savitri Maiyya और फिर से जो है अंशुमान सिंह की जो जान है वापस कर देती है। इस पर भक्ति के प्रति जो है स्नेह प्यार इतना ज्यादा दिखाया गया है ना भाई लोग कि जब।